Hello friends, welcome back to my channel, आज का टॉपिक है मेरी प्रियरित्तु पन्नीबन्द शीतृतु Please like, share, comment and subscribe my channel तो चलिए देखते हैं मेरी प्रियरित्तु शीत रित्तु है शीत रित्तु वर्षा रित्तु के बाद आती है शीत रित्तु भारत की मुख्य रित्तुों में से एक है शीत रितु नवंबर से फरवरी के महिनों के बीच तक रहती है शीत रितु अपने साथ बहुत सारे त्योहार लेकर आती है दिपावली, दशेरा, नवरात्री, भाई, दूज, क्रिस्मस आदी शीत रितु में दिन छोटे और राते बड़ी हो जाती है यह रितु बहुत थंडी होती है दिसंबर वर जनवरी के महिने सबसे थंडे होती है सुभे सवेरे हर जगे कोहरा चाया रहता है ओस की बुंदे हर जगे देखने को मिलती है शीत रितु में पूरा भारत सर्दी से ठुटर नहीं लगता है सभी रोग उनी कपड़े पहनते हैं रजाईयों ओडते हैं गरम-गरम खाना खाते हैं वे हीटर चला कर रहते हैं इस मौसन में सूरज बहुत कम दिखाई देता है बच्चे भी घर के अंदर खेलते वे पढ़ते हैं बच्चों का शीत कालिन अवकाश भी आता है शीत रित्तु में बहुत मज़े आते हैं इसलिए ये रित्तु मुझे बहुत पसंद है थैंक्स पर वाचिंग